Hello friends, welcome back to Ju's life. आज है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस और आज का योग दिवस आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है। सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया था आपको पता है? साल 2015, 21 जून 2015 को पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था। इस दिन की पहल भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने की थी। आज हम बीदर के fort यानी कि किले में जा रहे हैं, योग दिवस जहाँ पे मनाया जा रहा है। उसके साथ साथ मैं आपको योग, योगासन और व्यायाम में क्या फ़र्क होता है बताने वाली हूँ। शरीर, मन और आत्मा को नियंत्रित करने में योग हमारी मदद करता है। शरीर और मन को शांत करने के लिए योग आवश्यक है। यह तनाव और चिंता को दूर रखता है और स्वस्थ रहने में मदद करता है। योगासन हमें शक्ति, शरीर में लचीलापन और बहुत सारा आत्मविश्वास विकसित करने के लिए मदद करता है। योग के द्वारा शारीरिक ही नहीं बल्कि उत्तम मानसिक स्वास्थ्य को भी हम प्राप्त कर सकते हैं। योग सत्र में मुख्य रूप से व्यायाम, ध्यान और योगासन शामिल होते हैं। आज योग दिन है, इसीलिए हम सभी प्रण ले लेंगे कि हम हमेशा फिट रहने के लिए योग करेंगे। योग आपके दिल को स्वस्थ बनाने में मदद करता है। व्यायाम आधुनिक है लेकिन योग बहुत ही प्राचीन है। हमारे भारत देश में प्राचीन काल से ही हमारे ऋषि मुनि योग करते आ रहे हैं। हमारा भारत देश ही योग का जन्मदाता है। जल्द ही हम वहाँ पे पहुँचने वाले हैं जहाँ पे 8th अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है। बहुत सारे एनसीसी स्टूडेंट्स और स्कूल के स्टूडेंट्स भी वहाँ पे आ रहे हैं। ये सुबह 5:30 का टाइम है फ्रेंड्स। इतने सुबह बहुत ही अच्छा एटमॉस्फेयर रहता है यहाँ पे। पक्षियों की किलबिल और ब्यूटीफुल वेदर, ऐसे एटमॉस्फेयर में योग करने में बहुत ही अच्छा लगता है, जहाँ पे बहुत सारा फ्रेश एयर होता है। यहाँ पे एनसीसी स्टूडेंट्स के लिए अरेंजमेंट की गई है और दूसरे तरफ हम जाएंगे वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर की तरफ से अरेंजमेंट की गई है। वहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स भी आ रहे हैं।
और उसका inauguration अभी जस्ट स्टार्ट होने वाला है।
तो जाएँगे बिना देरी करे।
inauguration में 8th international yoga day. आप देख सकते हैं ये बहुत ही पुराना fort है, फिर भी बहुत ही मजबूत है। अच्छी अरेंजमेंट की गई है। कल बारिश हो गई है, फिर भी अरेंजमेंट बहुत अच्छी की गई है। ये स्कूल के स्टूडेंट्स हैं, आप देख सकते हैं। और ये देखिए यहाँ का नज़ारा, कितने सारे लोग आ गए हैं यहाँ पे। अभी काफ़ी देर है प्रोग्राम स्टार्ट होने के लिए। उसके बाद inauguration होने के बाद योगा स्टार्ट हो जाएगा। बारिश के वजह से थोड़ा प्रॉब्लम हो गया है, लेकिन अरेंजमेंट बहुत ही अच्छी की गई है। आप देख सकते हैं मैंने कुछ पिक्स ले ली है यहाँ की योगा करते समय। करो योग, रहो निरोग। अगर योग को अपनाएंगे तो रहोगे निरोग। हमारे देश के प्रधानमंत्री जिन्होंने योग दिन की शुरुआत की थी। उसके बाद हम करेंगे योगासन, जो back pain कम करने के लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाला है। हाथ को ऊपर स्ट्रेच करना है और अपने स्पाइन को भी स्ट्रेच करेंगे, जितना हो सके उतना स्ट्रेच करना है। और उसके बाद हाथों को धीरे से नीचे लाना है। अगर कोई back pain की वजह से ये आसन नहीं कर पाता तो वो दीवार को सहारा लेके बैठ सकते हैं और वही आसन कर सकते हैं, जिसके वजह से हमारा स्पाइन बहुत ही यंग रहता है। अगर स्पाइन यंग है तो हम ऑटोमेटिकली यंग रहेंगे। इस तरीके से बैठना है हमें और हाथों को स्ट्रेच करना है, स्पाइन को स्ट्रेच करना है और धीरे से सांस अंदर लेना है और धीरे से छोड़ना है। आपको महसूस हो जाएगा फ्रेंड्स जहाँ पे दर्द है। और कुछ एक्सरसाइज भी करेंगे जो हमें स्वस्थ रखेंगे। योग और व्यायाम में अंतर क्या है? योग प्राचीन है तथा व्यायाम आधुनिक है, लेकिन दोनों के अपने अपने लाभ हैं। व्यायाम शरीर को सुडौल स्वस्थ करने के लिए आवश्यक है तथा योग हमारे मानसिक, शारीरिक तथा भावनात्मक स्वास्थ्य के लिए बहुत ही उपयुक्त है। तो योग, योगासन और व्यायाम करिए और स्वस्थ रहिए।
अभी सेवन ओ क्लॉक का टाइम है फ्रेंड्स। शार्पली फाइव थर्टी को हम यहाँ पे आए थे। तो inauguration, कुछ योगासन और कुछ व्यायाम करने के बाद और आपके साथ शेयर किया है मैंने आज का special eighth international yoga day पर आधारित ये छोटी सी क्लिप।
कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही मेरे साथ जुड़े रहिएगा। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।
And don't forget to subscribe. Bye bye.